नमस्कार आप देख रहे हैं शहर का नमबर वन चैनल सर्टी डूज मुजफ़पूर और मैं हूँ आपके साथ नीरज स्वास्तर खबरों का सिलसिला सुरू करने से पहले आई एक नजर डालते दिनवड की खास सोखियों पे सरकार के आदेश के बाद जिले में अनलॉक की प्रिक्रिया हुई शुरू पहले ही दिन बाज़ारों में उम्री लोगों की भी पूर्व स्वास्त मंत्री तेज प्रताब यादब ने अच्चानक सके म्सेच का किया निरेक्शन और नितीज सरकार पर किया सीधा हमला और सके म्सेच के पीकु वार्ड में एईएस से एक और बच्चे की हुई मौत तो ये थी आज की सुड़की और अब खबरे विस्तार से मौक्ष मंत्री नितीज कुमार दौरा जारी किये गए आदेश के बाद जिले में अनलॉक की प्रक्रिया बुद्वार से शुरू हुई पहले दिन ही नहीं दिखा लोगों में जागरुपता जिले में बुद्वार को अनलॉक वन के शुरू होते ही लोग कुरोना महमारी के दूसरे लहर में बड़ी परिशानी को भुला कर बेख़ौफ होकर बाजारों में दिखाई दे रहे हैं मानो कुरोना का कोई ख़ौफ ही नहीं है शोसल डिस्टेंसिंग की धजिया उड़ाते हुए बिना मास के घूमते नजर आ रहे हैं या इस्तिती सिर्फ बाजारों की ही नहीं बलकि सरकारी काड़यारों के बाहर बैठे लोगों की भी है ऐसी लापरवाही रही तो बहुत जल्द कुरोना के तीसरे लहर का सामना जिले बाशियों को करना पड़ेगा इस चोटी सी लापरवाही आपके परिवार समाज सब के लिए भारी पर सकता है साबधानी बढ़ते कोरोना को हडाएं दो गज की दूरी और मास्क है जरूरी को अपनाए लोग फिर उसी तरह से बिना सोसल डिसेंस मेंटन की वे बिना माक्स के और इसे घुम रही है अब अच्छी चीज नहीं है यह हम लोग इतना प्रिकोशन सब लोग परता है कुछ कमी हुई है बिमारी में और मेरा जन्ता से नहीं रहेगा कि अभी भी बिमारी गई नहीं है थर्ड फे जाने वाली है कृपिया सोसल डिसेंस मेंटन करें अती आवस्थों घर से बाहर निकलें और कृपिया जो सरकार गाई ले उसका पांग करें लालू यादब के बड़े वेटे और पूरु सोस्त मंत्रे तेज प्रताप यादर ने सकेम सेज पड़िसर का निरेक्शन कर सरकार पर सीधा हमला किया नेता प्रतिपक्ष तेजश्वी आदब एक तरफ जहां ट्वीटर के जड़िये नितीज सरकार पर निशाना साथ रहें तो वही तेज प्रताप यादब लगातार जमीन पर उतर कर सरकार की मस्किले बढ़ाने में जुटे हुए हैं दरसल कोरोना की दूसी लहर के दौरान तेजश्वी आदब बिहार से दूर रहे तेजश्वी ने सरकार पर हमला तो खूब बोला लेकिन बस बिहार की सरजमी पर उतर कर लोगों की मदद को सामने नहीं आ पाए उनके उल्टे उनके बड़े भाई तेजश्वी परताप यादब लगाता और बिहार के अलग-अलग इलाकों का दौरा कर रहे हैं लालू यादब के बड़े वेटे तेजश्वी परताप यादब बुद्वार को मुजफ़पु और दर्भंगा के दौरे पर थे जिले में पहुंचकर उन्होंने एसकेम सीच का जाजा लिया एसकेम सीच में स्वास्त विवस्था का हाल जानने के बाद तेजश्वी परताप यादब ने नितीज सरकार पर हमला बोला है तेज प्रताप ने कहा कि सुबह में स्वास्त विवस्ता दुरूस्त रखने का सारा दावा जूटा है और नितीज सरकार को अपने जूट के लिए इस्तिफात दे देना चाहिए तेज प्रताप यादब ने SQMCH में मरीजों और उनके परिजनों से मुलाकात कर हाल चाल भी जाना थोड़ी देर तक यहां रहने के बाद तेज प्रताप तो वहां से रवाना हो गए तेज प्रताप यादब जिस वक्त SQMCH पहुँचे उस वक्त वहां उनकी पार्टी की सैकरो कारे करताओ और समर्थकों की भी रिकठा हो गई हालात ऐसे हो गए कि SQMCH के अधिक चक को भी हटाने के लिए चितावनी तक देनी पड़ी उन्होंने माइक से लगातार एनाउंस करते हुए कहा कि लोग अस्पताल में भीड ना लगाएं और शांती विवस्ता को बहाल रखे सोसल डिस्टेंसिंग और कोविड नाइंटीन प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए अधिक चक बार बार अपील करता है थे स्वास्त मंत्री और राज़त के नेता तेजपरताप प्यादव आज मुझफरपुर के SKMCH पहुचे थे लगतार SKMCH में सिकायत मिल रही थी कि इलाज के नाम पर सिर्फ खानापूर्ति की जा रही है जिसके बाद आज तेजपरताप मुझफर पहुचे और जहां उन्होंने SKMCH के सबी डॉक्टरों के साथ बैठा कर सबी वाडों का निरक्षन किया इस दोरान उन्होंने मरीज के परिजनों से बात किया मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने SKMCH में हो रहे इलाज पर कई सवाल खरा किये इस दोरान नेता राजद तेजपरताप यादव के जो समर्थक से वो कोविड प्रोटोकॉल के नियम को ताक पर रखकर धजिया उडाते दिखे उनके साथ पर दाचित में क्या कुछ कहा आप भी सुनें के दौरान हम यहां अस्पताल में रक्षन कर रहे हैं और पिछले बार हमने हाजी पूर महुआ और अपना विदान समद उच्छेत रहे वहां दौरा करने के काम किया अब बहुत पूरे अस्पतालों का जो समस्या है और यहां ठाइब देखने का काम किया है और यहां पर को फुल्फिल किया और यहां पर करोना के लिए क्या क्या को वास्ता किया पहिला जो एक वashes उनको डिया गया लो लोग हैं को हम यह सपार करने का क्याल करते हैं कि आपको सब्सक्रस कोchn직 नहीं बिल्डिंग जो बनी हुए लेकिन उसमें मैनेज्मेंट नहीं है इस्ट उसमें मैनेज्मेंट करूं करते हैं कि ब्लैक फंगस यह किसी भी तरीके का डिजीज हो या सरकार कोई लाज़ने सुना कि किस तरीके से पूर्श्वास्त मंत्री सरकार और इसकेम्सीयज परसाषन पर कई सवाल खरा किये। साथ ही उन्होंने अपने समर्थकों के साथ कोवीड प्रोटोकॉल की नियम की धजिया उड़ाते इसी एसकेम्सीयज में दीखे। अब सवाल यह खरा होता है कि क्या ऐसे ही इस कुरोना महमारी से लड़ा जा सकता है जब हमने इस मामले पर SQMCH अधिक चक BCH से बाचित करने की कोशिश की तो उन्होंने नराजगी जताते हुए साफ कहा कि मेडे दौारा कहीं से कोई परमिसन नहीं दिया गया था सिर्फ एक नोटिफीकेशन उनको वाटसप में मिला था कि आज तेज परता पर आदा मुजफरपुर के SQMCH आ रहे हैं सुनिए SQMCH अधिक चक BCH ने क्या कुछ कहा जो आते हैं माननी हैं विधान सवा के सदस हैं उन्हें अपने समर्थों को दूर रखना चाहिए सपताल में इतने लोगों के साथ घुष जाना किसी भी तरह से अच्छा नहीं है यह प्रोटिकॉल में भी नहीं आता है कोरोना अभी गया नहीं है हम अभी इसके बारे में तो नहीं सोचे हैं फिर देखते हैं किसा कश यह हम संस्थान में किसीено को आने के लिए तो यह कोा अनुमतिन नहीं देते हैं ज़्या पी उनके आने की मुझे सूचना मिली थी लेकिन हम को इस तुरह के से काजलत कम के लिए पूपि उन्हों उन्होंने जिग्यासा जाइर की कि हम जाएंगे तो मैंने उन्हें का कि आप मेरे साथ चल सकते हैं लेकिन इस तरह से भीड़ गई वो अच्छी नहीं थी शहर के जलजमाओं की समस्या को लेकर निगम सभागार में मेर सुरेश कुमार और नगर आयुक्त ने संयुक्त रूप से निगम कर्मियों के साथ तीसरे दिन भी एहम बैठक की शहर के विकास और जलजमाओं की समस्या को लेकर निगम कर्याले परिसर के सभागार में चल रहे अंचल बार समिक्छा बैठक के तीसरे दिन बुद्धवार को मेर सुरेश कुमार और नगर आयुक्त विवेक रंजन मैत्रे की अध्यक्षता में शहरी छेतर में विकास और नाला सफाई के मुद्धो पर अंचल संख्या चार और पांच के अंचल नरिक्छक वाड नरिक्छक अंचल में पढ़ने वाले वाड के पारसद के साथ चर्चा हुई वही मेर सुरेश कुमार ने बताया शहर के विकास और जलजमाओ की समस्या के निवारन के लिए नालियों की सफाई पर विशेश जोड दिया जा रहा है नाला की सफाई के साथ कलवर्ट को सूपर शकर से साफ करने का निर्णर लिया गया लोगडाउन के दोरान बोचा विदायक के पूतर दोरा डे नाइट क्रिकेट मैच कराए जाने का सोसल बेडिया पर वीडियो वाइरल होने के बाद जिला प्रशाशन दोरा जांच का आदेश दिया गया कोविड को लेकर जहां एक और दुनिया भड़ में संक्रमन को रोकने को लेकर आईपियल सहीत कई बड़े आयोजन को रद्ध किया गया है वहीं जिले में एक हैरान करने वाली तश्वीर सामने आ रही है जिसके बाद राजनितिक सियासी तेज हो गई है वहीं प्रशासनिक महकमे में हरकंप मच गया है दरसल जिला के बोचहा के विधायक मुसाफिर पासवान के पुत्र अमर्द पासवान के दौरा इस कोविड महामारी को अंदेखा करते हुए नाइट क्रिकेट टोनामेंट का आयोजन किया गया जिसमें ना सिर्फ फूटेज में बड़ी संख्या में ग्रामिनों की भीर उमर पड़ी है जबकि जमकर बैंड बाजा और गाजे के साथ लोग जूमते हुए भी नज़र आए जिले के मुसारी थाना च्छेतर में आयोजित इस दीवा रात्री क्रिकेट मैच के आयोजन करने के साथ सरकार में शामिल विधाय के पुत्र इस क्रिकेट मैच के आयोजन के लिए कुरोना के नियमों के पालन के साथ साथ सरकार के तमाम कोशिशों और दावे की पोल खोल रही है पूरे मामले में S.D.O. पुर्वी कुंदन कुमार ने बताया कि यह मामला बेहत गंभीर है और इस मामले में जाच करने की कारवाई की जाएगी इसके पुर्व जो भी साथ कारिक तक हम लोगों का नियम लागू था अगर उस नियम के विप्रित किसी ने कारे किया है तो उनके बिरूद कारवाई करेंगे यह तथ्य अभी तक मेरे समख्ष नहीं आया है हम आप लोगों संरोद करेंगे कि अगर ऐसा कोई साच है तो निश्चित रूप से इनके आयोज़ुकों के बिरूद जो लॉकडाउन उलंगन का करवाई होता है वो किया जाएगा अब आ गया है आपके अपने शहर में उत्तर बिहार का पहला नील कमल एक्स्क्लूसिफ शोडूम नील कमल इंडिया की फेवरिट फॉनिशर ब्रैंड है इस कम्पनी के सभी रेंज एक ही छत के मीचे आपको मिलेगे कम्पनी का एक्स्क्लूसिफ शोडूम होने के कारण 40 प्रतीशत तक की विशेश छूट यहां मिल रही है इसके अलावा 0 प्रतीशत इंट्रेस्ट के साथ बैंक से फाइनसिंग के विसुभिदा उपलब है तो देर मत कीजे एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे हमारा पत सब्सक्राइब के सब्सक्राइब के साथ एक अच्छी कीमत के साथ आपको मिलेगा तो एक बार हम लोगों को आप सेवा करने का मुखा दे स्टी इंटरनेशनल स्कूल, if you want to give your child a strong foundation, the school of your dream, play to 10th based on CVSE कारिकुलम हमारे हाँ अनुभवी एबं प्रसिक्षत सिक्षकों द्वारा बच्चों के देखवाल के साथ स्मार्ट क्लास द्वारा सिक्षन की सुविदा है कक्षा एक से दस तक कंप्यूटर के मुफ्त सिक्षा के अलावे शात्रेवं शात्राओं के संगी तथा निर्ति की सिक्षा के विवेवस्था है पूरा स्कूल CCTV कैमरे से लेस है स्कूल में बच्चों का नामांकन फ्री किया गया है हमारे हाँ अपने बच्चों के उज्वल भविश्य के लिए जरूर पधारे हमारा पता है बांध रोड शेखपूर अखारागाट मुजफपरपूर हमारे स्कूल का कुछ में फीचर से जैसे बच्चों की देख भाल करना हमारे यहाँ पुस्तेकाले वगरे की पूरी अच्छे तरीके से ववस्था है क्लास्रूम सारट बना हुआ है CCTV कैमरे से हमारा क्लास्रूम डेकोरेटेड है सेकूरिटी के भी विजन से हमारा क्लास्रूम बहुत प्रोटेक्टेड है हमारे यहाँ जो भी सिक्षक सिक्षिकाएं आई हैं पढ़ाने के लिए वो काफी वेल एडुकेटेड हैं और वेल वर्स भी हैं हमारा विद्धाले भी चारो तरफ से बना हुआ है हमारे हाँ लैब बहुत अच्छे से बना हुआ है कंप्यूटर के फ्री सिक्षा हम इस बार इसको दे रहे हैं हमारे हाँ नामंकन प्रारंब है ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है तो आए बढ़ते हैं अगले ख़बरों रेड क्रोस सभागार में दिव्यांगों के लिए दो दिवस्य विशेश शिविर का आयोजन किया गया है पिछले विधान सबा चुनाव में जिला आइकोन रहे अव्यूदर शरन के नत्रतुमें दिव्यांग जनों ने शिविर में आकर टीका करन कराया है वहीं टीका करन को बढ़ावा देने के लिए जिला प्रशासन की इस पहल को दिव्यांगों ने काफी सराहा है रेड क्रोस के प्रतिबंधक पुषकर विद्यार्थी ने बताया कि रेड क्रोस में लगातार कोरोना टीका करन पर काम हो रहा है इस दो दिवर्शिय विशेश शिविर के पहले दिन टिका करन में दिव्यांगों की संख्या कम है। इस वैस्विक महामारी से बचाव के लिए टिका करन जरूरी है। तक हमारी आबाद पहुच रही होगी। सब लोगों से अफील है कि भैक्सिन लेना अनिवार्ज है। सभी लोग भैक्सिन लें। किस वैक्सिनेशन सेंटर पर दिया जाना। ये रेट क्रोस में ये सुधा दिया गया है। नौ तारीक और दौस तारीक हो। बच्चे की चमकी बखार से मौत हो गई। वहीं अब तक इस वर्स छे बच्चों की मौत हो चुकी है। दरसल पिछले कुछ दिनों से चमकी बखार से पेरित कई संदिक्द बच्चों को गंभीर हालत में SKMCH के PQR में भरती कड़ाया गया है। ताजा जानकारी के अनुसार सिवहर के बच्चे की चमकी बखार से मौत हो गई। जिसका इलाज SKMCH में चल रहा था। वही SKMCH के PQR में फिलहाल चार बच्चे भरती हैं जिसमें दो बच्चे में A.E.S. की पुस्ती हुई है। वही चमकी बखार के लेक्षन वाले दो अनिसस्पेक्टेड बच्चे भी भरते हुए हैं जिनका फिलहाल SKMCH के PQR में इलाज चल रहा है। साथ ही बता दे कि जिलाप्रशासन चमकी बखार को लेकर जागरुपता अभियान ग्रामीन छेत्रों में चला रहा है। वही अधिकारी हर सब्ता हमें अपने छेत्र में जागरुपता का कारिकरम करते हैं। गोरतलब है कि इस वर्स अभी तेक 28 बच्चों में AES की पुस्ती हो चुकी है। जिसमें 6 बच्चों की इलाज के दौरान मौत भी हो चुकी है। मामले की पुस्ती करते हुए SQMCH की अधिक्चक सह सिसु विवागा ध्यक्ष डॉक्टर गोपाल शंकर सहनी ने बताया कि चंकी से लड़ने के लिए हम लोग पूरी तरह से अलर्ट है। AES से इस वर्ष अब तक 6 बच्चों की मौत हो चुकी है जबकि 28 बच्चे भरती हुए है। मेरे साथ SQMCH उपाधिक्षक डॉक्टर गोपाल संकर सहनी है। अब ही तक अब देट में जनवरी मैना से लिक अभी तक में 28 बच्चे एजस की पुष्टी होके यह हुए है। और 28 में 6 बच्चे की डेथ हुई है। लास्ट डेथ कल रात में अर्ली मॉर्निंग कर सकते हैं वो सीवहर से आया था बच्चा तीन साल का बच्चा था वो सीवहर के थूरू रविवार को भरती हुआ था और उसमें हाइपो ग्लैशीमिया थे लो ब्लड शुगर का था तो हम लोगा ने बहुत अथक प्रियास किया तो सक्सेश्फुली डिश्चार्ज हो चुके हैं अभी फिलाल हमारे यहां दो बच्चे एज्यस के हैं और उसमें एक बच्चे मन्दो दोनों बच्चे इस्टेवूल ही हैं और अभी दो बच्चे संदिक एजिस के हालत में भरती हैं उनका वी हम लोग टेस्ट वगर करव रहे हैं तो वह सब रिपोर्ट आने के बाद फैनली फिर उसको एजिस में लाइन लिस्टिंग में डाला जाएगा तभी दो बच्चे बच्चे बढ़ती हैं एजिस के आज के लिए निकाला जा रहा है इसको लेकर क्या आसा बहुत अच्छा यह तो पोजिटिव तो यह बहुत अच्छा काम कर रहा हैं लोग सब पता चल रहा है कि यह चंपी बुखार क्या होता है और इसे बचाओ क्या करना बच्चे को कैसे रखना दिन फर बच्चे को नजर पर रखना है धूप में नहीं खिलने देना है सामने उसको खिला के सुलाना है इसलिए पूरा लेते हैं तो बहुत खुसी मिलती है कि पबल्लिक जागरुख है जैसे उसके बहुत कारगर ए cuánto में कि जब सकते हैं तो रहेंं में TV मेंन tack बच्चे को ध्यान देना है दूप में नहीं खेलने देना है और दीन भर कुछ लिक्विड डाइट के पदार्त उसको इसे की और इसका गहोल पिलाए नीमू पानी पिलाए नारियल का पानी भी पिला सकते हैं और रेगला इंट्रेल वर्ड पर खाना भी देना है और दो परटेंट बात अभी भागा को कहना में चाहूंगा चंपी गर्मी शुरूर होते ही चंपी दस्तक देना शुरू करें स्वास्विवा की क्या कुछ तैयारी है और हम लोग करीब करी फेबरेरी महिना से ही पूरी तैयार कर लेते हैं और हम लोग के पास हैं ड्रक्स भी मौझूद हैं डॉक्टर मौझूद है और फॉर्चुनेटली अभी एक जून से दस डॉक्टर की पोस्टिंग भी हुई है पांच डॉक्टर नलंदा से आया हैं पांच डॉक्टर पीमसी चाह हुए तो हम लोग डॉक्र की भी अब कमी नहीं रह गई है अब तक छे बच्चे की मौत हुई है जबकि 28 बच्चे भरती हुए 22 बच्चे स्वास्थो पर घर लोट गया है जबकि दो बच्चे का इलाज चल रहा है इस समाशार की प्रायोजक है अवासी भरतिय इंटरनेशनल स्कूल समारनाले परिसर से चमकी बखार जागरुकता रच को जिलादिकारी ने हरी ज़ंडी दिखा कर शहरी छेतर के लिए रवाना किया जिले में चमकी बुखार पर प्रभावी नियंत्रन को लेकर जिला प्रशासन और स्वस्त विभाग के दोरा लगातार प्रचार प्रसार जारी है इस कड़ी में बुद्वर को समरनाले पडिसर से जिलादिकारी प्रणव कुमार के दोरा प्रचार प्रसार वाहनों को हरी ज़ंडी दिखा कर शहरी छेतर में चमकी बुखार को लेकर लोगों को जागरूप करने के लिए रवाना किया गया वहीं जिलादिकारी ने कहा कि AES पर प्रभावी नियंतरन के मद्दे नजर शहरी और ग्रामी छेतरों में व्यापक जन जागरूपता अभियान चलाया जा रहा है पीरित बच्चों की इलाज के लिए चिकित सक्किये विवस्था सुनेश्चित की गई है साथ ही कहा कि प्रचार प्रसार का मुख्य उद्देश पीरित बच्चों को बीना समय गवाय निकट के प्रात्मिक स्वास्त केंद्रिया सकेंश्चित में पहुंचाना है ताकि उनका समुचित इलाज किया जा सके कोरोना महामारी की आपदा में कई समाजिक संगठन सहयोग के लिए आगे आ रहे हैं बुद्धवार को लंडन में बने बिहारी लोगों की संस्था बिहारी ज लंडन के द्वारा मुजफर पो पुलिस अस्पताल को दो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर पांच सो मास्क तीन सो पी सेनेटाइजर एससपी जैकांत को उनके कार्याले कक्ष में सुपूर्द किया है इस अफसर पर लंडन में फाइनस डिरेक्टर के रूप में कारयरत कुमार जोती ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि इस कुरोना महमारी में फ्रंट लाइन वर्कर के रूप में कारयरत पुलिस कर्मियों के सुरक्षा है तू पुलिस अस्पताल के लिए डोन तो लंदन के अपने फ्रेंड्स का लीग और जो भी इंडियन डायस्पोरा है उससे मिलकर हमने कुछ पैसे फंड्रेस किया और उससे चुकि पुलिस हॉस्पिटल को ज्यादा डोनेशन नहीं आया था तो हमने दो कॉंसेंट्रेटर कुछ मास्क्स और कुछ हैंड इसा देने में बिलंब हो गया है मैं समझ सकता हूं क्योंकि हमारा भी सोच यही था कि जब सेकेंड वेफ पीक पे था तब हम दे पाएं बट दे रहा है दुरुस्ता है और बिहार में मेडिकल इंफ्रास्ट्रॉक्टर की हालत हम लोग सब जानते हैं तो जो भी देंगे उस तब तक लिए इजाज़त दीजी हमारी पुरे निउस टीम को नमस्कार